Lung cancer staging non small cell. फेफड़े के कैंसर का स्टेजिंग यानी रोग के चरण को निर्धारित करने की प्रक्रिया ये जानकारी देता है कि ये बीमारी कितनी दूर तक फैल गई है। यदि आपको फेफड़े के कैंसर का सबसे सामान्य स्वरूप या non small cell lung cancer यानी गैर छोटी कोशिका वाला फेफड़ों का कैंसर है तो ट्यूमर यानी गांठ के कद के आधार पर और ये लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि में या शरीर के अन्य भागों में फैल गया है या नहीं, उसके आधार पर उसका स्टेज यानी चरण निर्धारित किया जाएगा। गुप्त या छुपे चरण में कैंसर की कोशिकाएं खांसी के माध्यम से निकाले हुए बलगम में या फेफड़ों के अन्य तरल पदार्थों में उत्सर्जित होती है, लेकिन फेफड़ों में कोई ट्यूमर यानी गांठ दिखाई नहीं देता है। स्टेज चरण जीरो को आक्रामक नहीं माना जाता है क्योंकि इस स्तर पर कैंसर की कोशिकाएं फेफड़ों में मौजूद वायु मार्गों की सबसे भीतरी परत में पाई जाती है, लेकिन वे इसके द्वारा विकसित नहीं हुई होती है। स्टेज चरण वन ए को एक आक्रामक कैंसर माना जाता है क्योंकि ट्यूमर यानी गांठ फेफड़ों में मौजूद वायु मार्ग की सबसे भीतरी परतों के माध्यम से विकसित होती है और फेफड़ों के उत्तंकों में गहराई तक फैल जाता है। जब मापा जाता है तो ट्यूमर यानी गांठ का व्यास तीन सेंटीमीटर से अधिक नहीं होता है और वो ब्रोंकाई यानी लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि या दूर के स्थलों तक नहीं फैला हुआ होता है। स्टेज चरण वन बी में या तो ट्यूमर यानी गांठ का व्यास तीन सेंटीमीटर से बड़ा है या मुख्य ब्रोंकोस में फैल गया होता है या फेफड़ों के माध्यम से प्लूरा की आंतरिक परत में फैल गया होता है। स्टेज चरण टू ए में ट्यूमर यानी गांठ का व्यास तीन सेंटीमीटर व्यास से अधिक नहीं हुआ होता है, लेकिन छाती में जिस तरफ ट्यूमर यानी गांठ होता है उसके पास स्थित लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि में फैल गया होता है। फेफड़ों के कैंसर के स्टेज यानी चरण टू बी के साथ दो संभावनाएं हो सकती है। एक जहां कैंसर की कोशिका के पास लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि तक नहीं फैली है, लेकिन वे छाती की दीवार, डायाफ्राम, प्लूरा, हृदय के आसपास की झिल्ली या एक प्रमुख ब्रोंकस में फैल गई होती है। स्टेज चरण दो बी के लिए दूसरी संभावनाओं में कैंसर छाती के उसी तरफ जहां ट्यूमर यानी गांठ होता है वहां स्थित लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि में फैल गया होता है। इसके अलावा ट्यूमर यानी गांठ का व्यास तीन सेंटीमीटर से बड़ा हुआ होता है या प्रमुख ब्रोंकोस में विकसित हुआ होता है या फेफड़ों के द्वारा बढ़कर प्लूरा में विकसित होता है। स्टेज चरण थ्री ए में ट्यूमर यानी गांठ किसी भी आकार का हो सकता है और कैंसर की कोशिकाएं छाती की जिस तरफ ट्यूमर यानी गांठ होता है उसी तरफ स्थित लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि में फैल गई होती है। इसके अलावा कैंसर छाती की दीवार, डायाफ्राम, प्लूरा, हृदय की झिल्ली या मुख्य ब्रोंकोस में फैला हुआ हो सकता है, लेकिन श्वास नली में नहीं होता है।
स्टेज चरण थ्री बी में ट्यूमर यानी गांठ किसी भी आकार का हो सकता है और वो कॉलर बोन के ऊपर स्थित ये छाती की दूसरी तरफ स्थित लिम्फ नोड्स यानी लसिका ग्रंथि में फैल गया होता है। ये कैंसर पास की संरचनाओं में जैसे कि हृदय, हृदय की प्रमुख वाहिकाओं, डायाफ्राम, छाती की दीवार, श्वास नली, अन्न नली या गीगा, स्तन की हड्डी या समान फेफड़े में एक से अधिक जगहों में फैला हुआ हो सकता है। स्टेज चरण फोर में कैंसर उस ही फेफड़े के अन्य लॉब्स यानी हिस्से में या उसके विपरीत फेफड़े में फैला हुआ हो सकता है और मस्तिष्क, लीवर यानी यकृत, किडनी यानी गुर्दे, एड्रेनल ग्लैंड्स यानी अधिवृक्क ग्रंथियां या हड्डियां जैसे शरीर के अन्य हिस्सों में फैल गया होता है।